Hi guys welcome back to my channel. इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी कि अगर आपने smoothening करवाई है या रिबॉन्डिंग करवाई है, उसके बाद आपके बाल काफ़ी ज़्यादा टूट रहे हैं, आपका Hairfall काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, तो आप कौन से प्रोडक्ट्स यूज़ करें, कौन सी रेमेडी अपने बालों पे यूज़ करें। अगर आपका Hairfall काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, बाल आपके काफ़ी ज़्यादा झड़ रहे हैं, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए देखिएगा। कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी जिससे आपका Hairfall बिल्कुल हद तक कम हो जाएगा। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगेगी, हेल्पफुल लगेगी, वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो आप देख सकते हो मेरी सिस्टर को smoothening करवाए हुए वन ईयर से भी ज़्यादा हो चुका है। तो smoothening के रिलेटेड मैंने आपके साथ काफ़ी ज़्यादा वीडियोस शेयर की है कि smoothening के बाद आप अपने बालों की प्रॉपर केयर कैसे करें, कौन से प्रोडक्ट्स अपने बालों पे यूज़ करें। तो आप मेरे चैनल पे smoothening के रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा वीडियोस देख सकते हैं। मुझे काफ़ी ज़्यादा कमेंट आते हैं कि हमने smoothening करवाई है, smoothening के बाद हमारा काफ़ी ज़्यादा Hairfall हो रहा है, हमारे काफ़ी ज़्यादा बाल टूट रहे हैं। तो कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी, कोई रेमेडी भी मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी कि अगर आपके बाल टूट रहे हैं तो आप क्या करें। तो आप देख सकते हो मेरी सिस्टर को smoothening करवाए हुए वन ईयर से भी ज़्यादा हो चुका है, बट उनकी बालों की लेंथ काफ़ी ज़्यादा अच्छी खासी है, बालों में शाइनिंग भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो वो अपने बालों की केयर के लिए क्या प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। फर्स्ट टिप मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। तो जब भी आपने अपना हेयर वॉश करना है, अच्छे शैम्पू से आपको यूज़ करना है। आप चाहे तो मैट्रिक्स का शैम्पू यूज़ कर सकते हैं या बायोलाश का शैम्पू यूज़ कर सकते हैं। नहाने से पहले आप एक दो घंटे पहले ऑयलिंग करें या ओवरनाइट आप ऑयल को रखें। तो उसके बाद अच्छे से शैम्पू को आपको बालों में से निकाल लेना है। अगर थोड़ा सा भी शैम्पू आपके बालों में रहता है तो आपका इससे Hairfall होना स्टार्ट हो सकता है। तो सेकंड टिप मैं आपको देना चाहूँगी, जब आपके बाल 50% ड्राई हो जाते हैं तो सीरम आपको ज़रूर यूज़ करना है। हेयर केयर रूटीन में आप सीरम ज़रूर अपना ऐड कीजिए। सीरम लगाने से आपके बाल इतने ज़्यादा सॉफ्ट और शाइनी हो जाता है, आपका Hairfall इससे काफ़ी हद तक कम होगा। अगर आपने smoothening करवाई है, smoothening के बाद आप सीरम यूज़ नहीं करते तो इससे भी आपका Hairfall हो सकता है। सीरम को आप अपनी हेयर केयर रूटीन में ज़रूर ऐड कीजिए। बालों की लेंथ पे सीरम को आपको लगाना है, आप देख सकते हो। अगर आप सीरम अपने बालों पे नहीं लगाते इससे भी आपका Hairfall हो सकता है। और थर्ड टिप मैं आपको देना चाहूँगी, जब भी आपने नहाना है उससे एक दो घंटे पहले या आधे घंटे पहले आपको कोई भी हेयर मास्क अपने बालों पे ज़रूर लगाना है। हेयर पैक लगा लेना अपने बालों पे। तो जो ये वाला पैक मैं बालों पे लगा रही हूँ, इसकी वीडियो मैंने अपने चैनल पे शेयर की है। ऑलरेडी ये वाली वीडियो अपलोडेड है मेरे चैनल पे, आप देख सकते हो कि मैंने कौन सा पैक अप्लाई किया है। ये पैक बालों की हेल्थ, बालों को काफ़ी ज़्यादा हेल्थी बनाने के लिए हेल्पफुल है। इससे आपके बाल बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं। तो जब भी आपने अपना हेयर वॉश करना है उसके आधे घंटे पहले आप ये वाला पैक ट्राई कर सकते हैं। आप मेरे चैनल पे ये वीडियो देख सकते हैं।
और नेक्स्ट टिप मैं आपको देना चाहूँगी कि आप ऑयलिंग ज़रूर कीजिए। जब आपने smoothening करवाई है, smoothening के वन मंथ के बाद आप ऑयलिंग करना स्टार्ट कीजिए। बालों की लेंथ पे जो नीचे हमारे बाल होते हैं, इसमें हमें स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम हो जाती है, तो बालों की लेंथ पे नीचे जो एंड्स होते हैं उस पर अच्छे से ऑयलिंग ज़रूर कीजिए। तो जब आपने smoothening करवा लिया, smoothening के वन मंथ के बाद आप ऑयलिंग करना स्टार्ट कीजिए। जब आप ऑयलिंग नहीं करते, इससे आपका Hairfall हो सकता है, आपके बाल टूट सकते हैं, क्योंकि जब हम ऑयलिंग नहीं करते हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, रफ़ हो जाते हैं, बालों में कोई शाइनिंग नहीं रहती। तो फ्रेंड्स, आप ऑयलिंग करना ज़रूर स्टार्ट कीजिए। ऑयलिंग करने से आपके बाल काफ़ी ज़्यादा अच्छे रहेंगे, आपके बालों को डीपली मॉइस्चराइजेशन मिलेगा, हाइड्रेशन मिलेगी, आपके जो बालों का टेक्सचर होगा वो भी काफ़ी हद तक अच्छा होगा। तो ऑयलिंग को आप अपने हेयर केयर रूटीन में ज़रूर ऐड कीजिए। और फिफ्थ टिप में मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी, जब आपने smoothening करवा ली है, smoothening के बाद आपको कॉम्बिंग काफ़ी ज़रा अच्छे से करनी है। कॉम्बिंग कॉम्बिंग काफ़ी ज़रा इंपॉर्टेंट है। आप अपनी कॉम्ब भी बिल्कुल अलग
तो कॉम भी बिल्कुल आपको अलग रखनी है, अपने कोई भी ऑयली कॉम अपने बालों पे यूज़ नहीं करनी है। तो आप ये वाली टिप को भी ज़रूर ध्यान में रखें कि आपको कॉम बिल्कुल अलग रखनी है, क्योंकि इससे भी आपका Hairfall हो सकता है अगर आप दूसरों की कॉम भी यूज़ करेंगे या ऑयली कॉम भी यूज़ करेंगे। उसके अलावा आपको अपने बालों पे अच्छे प्रोडक्ट्स यूज़ करने हैं। जितने ज़रा अच्छे प्रोडक्ट्स अपने बालों पे आप यूज़ करेंगे उतने ज़्यादा अच्छा आपके बाल रहेंगे, आपका Hairfall काफ़ी ज़्यादा हद तक कम होगा। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वाली टिप है कि आप शैम्पू और कंडीशनर और मास्क काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का यूज़ करें। तो बायोलाश का शैम्पू आप यूज़ कर सकते हैं या मैट्रिक्स का शैम्पू आप यूज़ कर सकते हैं। ये दोनों ही शैम्पू और कंडीशनर काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं। तो जब भी आपने कोई काम करना है तो आप पॉनीटेल कर सकते हैं, ज़्यादा टाइटली अपने बालों को नहीं बांधना है, ये भी टिप आप ध्यान में रखें। अगर आप अपने बालों को ज़्यादा टाइटली बांधते हैं तो आपके बालों में एक बैंड और वेव आ सकता है। कान के पीछे बालों को बिल्कुल नहीं करना है, ये भी मैंने काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ में आपके साथ शेयर किया है कि कान के पीछे बालों को बिल्कुल भी नहीं करना, इससे भी आपके बालों में एक वेव आ सकता है। तो आप देख सकते हैं, बाद में आपको अच्छे से आपको कॉम्बिंग कर लेनी है। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगेगी, हेल्पफुल लगेगी, वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। Thank you, bye.